अखिर मैं पूछना चाहता हूँ अध्यक्ष महोदे कि 1901 में जब 17.9% किसान थे तो 2011 में 45.01 हो गए ये 26.08% किसान मेरा कहां चला गया मैं हर दिन खोशे रहाता हूँ भाई तु किधर गया अब आज लगाता हूँ अरे भाई 26% किसान मेरा कहां डूब गया जरा अब आज गो तो आब आज आती है उसी हाकड़े से कि 1951 में खेतियार मजदूर 28.01 एक परतिसत था जो बर करके 2011 में 54.09% हो गया वो 26.08% बढ़ गया सहरों में जाओ अब वो भाग के सहर में आया 1951 में 87% गाउं में थे और 1921 में 68.08% 14% किसान गाउं का याजवी चला गया वही था जो सहर में आया दिली में आया फुटपात पर सोता है पेर के नीचे सोता है रिक्सा ठेला चलाता है आधे पेठ ठाता है अगर धनेबाद द जिए जएना चाहिए गुर्द्वारा को जो गुर्द्वारा के लंगर का प्रशाद अगर इन हजारों लोगों को रोट दोन व सामने मिलता तो कितने लोग दिल्ली में भुखिरा जाते किसान के बच्चे सभी जाती के हैं यह नहीं कि कोई पिछ्डे डलीत है सभी जाती क है गाव में वह ब्राम्हन है भूमिहार है राजपूर्थ है अच्छे पड़िवार उनके द्वाब दादा थे लेकिन दिल्ली में आ करके वो टंपो चलाता है रिक्सा चलाता है मजदूरी करता है कहा पड़िवर्दन किया उसको बदलने के लिए श्री नरेंद्र मोदी ने परियास किया है कि हम इस निसा को कैसे बतले कि कोई भारती ये बाहर संकट में हो और ये सरकार चुपी साधले ये संभव ही नहीं है ये हमारी कारिशेली ही नहीं है पूरा सदन और पूरा देश इस बात का साक्षी है कि अगर एक भी भारती ये संकट में आता है तो हम 24 घं क्टिर झाल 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 साथ हूज कर जास हां जा झाल झाल से अथाज़ हुट झाल झाल सकती है